recap the sudeshi and the boycott movement यह जो sudeshi movement है इसकी एक्तासे उत्पति anti-partition movement से फुई इस movement का जो start हुआ था वो इसलिए हुआ था था कि oppose कर सके British decision को कि वो Bengal का partition ना करे अब हमारा जिसमें पहला topic है वो है partition of Bengal to divide people British government के जो decision था कि हमें Bengal का partition करना है यह उनने publicly बताया December 1903 अब इसके पीछे इनका विचार क्या था कि दो provinces होनी चाहिए Bengal जो है डिवाइट कर दिया जाए West Bengal में और East Bengal में West Bengal के साथ साथ प्रोविंसे बिहार और इसा की भी आ जाएंगी और East Bengal में आसाम को जो है साथ में एड हो जाएगा West Bengal की capital उन्होंने कलकटा रखी तेपी East Bengal की capital डाका करना अब इसके पीछे जो ऑफिशियल रीजन था सच भी रही लेकिन असली मंशा जो ब्रिटिश की थी वो यह थी कि बेंगाल को कमजोर करना था क्योंकि यह नर्व सेंटर बन रहा था नीश्टलेजम का और बेंगाली जो है इसलिए उन्होंने उनको दो एड्मिस्टेशन के अंडर डिवाइट कर दिया अब एक था बेंगाली जो है रिडियूस हो गए माइनौर्टी में आगए अपने कुछ के बेंगाल में क्योंकि जो नया प्रपोसल था उसके अकॉर्डिंग बेंगाल फ्रॉपर में 17 मिलियन बेंगाली और 37 मिलियन हिंदी और ओडियास बोलने वाले थे दूसरा दाम कर रिलीजियन ब अब मुस्लिम्स को थोड़ा और जादा मनाने के लिए पैसिसाइए करने के लिए कर्दम जो कि उस टाइम पे वाइजरोई थे उन्होंने डाका को कैपिटल बना दिया और साथी साथ यह हुआ कि यह अब जो है नई मुस्लिम मैजॉर्टी प्रोविंस की कैपिटल रहेगी ताकि इनको जो है यूनिटी मिल सके ऐसी यूनिटी जो उन्होंने कभी एक्स्पिरेंस नहीं करी जो ओल्डेज रहे मुस्लिम्स वाइजरोई और किंग्स के तो इससे यह विल्कु साफ बात होगे कि गवर्मेंट जो है अब अपनी पुरानी पॉलिसी पे थी कि मुस्लिम अमिलिटी को जो है उक्साओ कि वो जो है कॉंग्रेस और नेशनल मुव्मेंट के अगेंस एंटी पाटिक्शन केंपेंड अंडर मॉर्डी नाइटी से 95 अब यह जो टाइम पीरेड था 1903 से 1905 तरका इस टाइम पे जो लीडर्शिप थी वो थी सुरेज नाज बेनर जिया क के मित्रा और पित्रीश चंद्रेग जो मेथड लोगों की तोर अपनाए गए वो थे गॉवर्मेंट तो गिवन प्रेटिक्शन, पॉब्लिक मीटिंग्स, मेमुरेंड़, प्रपोगेंड़ और यह सब इनोंने किया न्यूस पेपर्स और पैंफ्रेस के सुर्ष जिसमें ज जो है अंजिस्ट पार्टिशन जो बेंगॉल का हो रहा है उसे किसी तरीके से लागू होने से पहरी प्रोक लेकिन जो इतना बड़ा पब्लिक उपिनियन था पार्टिशन के अगेंस उसको पूरी तरीके से बुटिश गॉर्मेंट ने इग्नोर कर दिया और पार्टिशन अनॉंस कर दिया जुलाई 1905 जैना के जिना कुछी दिनों में प्रोटेस्ट मीटिंग चुरू हो गई छोटे चोटे चोटे टाउंस में पूरे बेंगॉल के अंदर प्लेट ली जाने लग गई कि अब बॉल्कॉर्ट कर दिया जाएक फॉरन गोड्स को और ये चीज पहली हो गए जो और बाकी हिस्से थे बेंगॉल के ताकि बहाँ पर ये मैसेज दे सके बॉयकॉर्ट का जो है मैंचेस्टर क्लॉट और लिवर्पूल सॉल्ट इसका रूना का बॉयकॉर्ट किया जा रहा था इसका प्रचार कुसार करने के लिए ये लोग जहतर और बाकी भी इस नंगे पैर चल रहे थे जुलूश निकाल रहे थे उसमें बंदे मात्रम घाना जा जा रहे थे यही में स्क्रीन सॉंटेंग के मूबन का अमार सोनार बंगला ये नेशनल एंथम बना जो आज का प्रेजन डेप बंगला देश है उसका इसको लिखा था रविन ना टेगॉर में और पता निक कितने सारे लोग जो है वो सड़कों पर मार्च कर रहे थे और ये गाना गाते जा रहे थे लोगों ने एक दूसरे को राखियां बांदी ताकि सिंबल ऑफ यूनिटी को दर्शा आया जा सके दोनों हाफ के बीच में जो बेंगॉल में हुआ था बार में बड़ी-बड़ी गैसमें को अड्रेस किया और बहुती कम समय के अंदर जो है मीटिंग के लगब पचास हजार रुपे जो है वो रेज कर लिए गये मूमेट को जो है और उसी कंट्री के हिस्सों में फैलने लग गया तो पूना और बंबे में सिलग जो है इसको लीड कर र में उस टाइम पर प्रेजिदेंट शित्थी गोबाद कुष्ण गोग लेगी और यह है मीटिंग वी रिजॉल्व करने के लिए कि कंट्णम किया जाएगा पार्डिशन और बेंगॉल और जो रेक्शनरी पॉलिसी हैं लोड प्रजन की उनको साथी साथ एंटी पार्डिश जाए अदर पार्स में कंट्री के और जो मुवमेंट है बॉयकॉट मुवमेंट यह एक तरीके से सिर्फ फॉर्ण गोड्स करना हो बलकि पूरा फुल फ्लेश मुवमेंट को जिसमें एक तरी से पूरी को पूरा मास्ट्रवल जो है वो दिखाई गये जिसका सबका मकसद हो स्वराज को अटेंड करने का है लेकिन उस टाइम पर कॉंग्रस में जो हैं मॉडरेट्स डॉमिनिट करे थे जो कि इसी रूप तक नहीं जाना चाहते थे और एक बहुत बड़ा कदम उठाया गया कॉंग्रस सेशन के अंदर जो कि कैलकटा 1906 में हुए प्रेसिडेंट शिक बीच का इटो एक dispute था मद्वेट था वो जो है movement की गती को लेकर जो टेक्नीक हो रही है struggle की उनको लेकर था फाइनली लोग के बीच का इस dispute एक डेडलोग पर पहुँच गया सूरत सेशन जो हुआ इंडिया नेशन कॉंगरस का 1907 में और फाइनली वही पार्टी स्प्लिट हो गई दो एक तरह से जो serious परिणाम होते शोदेशी movement के उसको लेकर जो है पार्टी स्प्लिट हो